Hello everyone, welcome back to my channel. जैसे कि मैं अपने इस चैनल पर आपके साथ skin care और हेयर केयर से रिलेटेड जो रेमेडीज़ हैं वो शेयर करती हूँ, उसी तरह से आज मैं आपके साथ स्किन से रिलेटेड ही एक रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ जो स्किन टाइटनिंग से रिलेटेड है। और देखिए, एजिंग प्रोसेस नॉर्मल है, सबके साथ ही हैपन होता है, हमें उसे एक्सेप्ट भी करना है, लेकिन फिर भी अपने आप को उसको अच्छा बनाने की भी कोशिश ज़रूर करनी है कि जिस तरह एजेस पर एजिंग प्रोसेस को रोका तो नहीं जा सकता, लेकिन किसी हद तक उसको कम किया जा सकता है। और आपको उसको एक्सेप्ट करते हुए अपने आप को अच्छा बनाने के लिए कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। स्किन टाइटनिंग के लिए ही मैं आज आपको एक पैक बता रही हूँ जिससे कि आपकी स्किन टाइट हो जाएगी। जैसे थर्टी प्लस जो लोग हैं, अगर वो इस पैक को यूज़ करते हैं जिस तरह से मैं आपको बताऊंगी और जितने टाइमली इसको यूज़ करना है उस तरह से अगर वो यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली उसका जो रिज़ल्ट है आपको बहुत अच्छा मिलेगा और फर्स्ट एप्लीकेशन से ही आपको उसका जो रिज़ल्ट है वो नज़र आ जाएगा। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं बताती हूँ ये face pack आपको कैसे बनाना है, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर प्रेस कर लेना तो ताकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैंने एनालिसिस में देखा था कि आप लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो, वीडियोज़ देख के आगे चले जाते हो, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि और भी जो रियली इफेक्टिव रेमेडीज़ हैं उनके बारे में आपको पता चल सके। एक्चुअली मैं आपके साथ वही रेमेडी शेयर करती हूँ जिसका वाकई कोई इफेक्टिव रिजल्ट आया हुआ हो। अब आपने इस face pack के लिए क्या लेना है, गोंद, जिसे गोंद कतीरा भी बोलते हैं। ये हमारे face pack का एक मेन बेस है। ये आपके स्किन को अपलिफ्ट करने का काम करेगी और आपकी स्किन को टाइट भी करेगी। अगर वो पोर्स ओपन हो चुके हैं उन्हें श्रिंक करने का काम भी करेगी। वाकई ही ये स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, लेकिन इसे यूज़ कैसे करना है, आपने इसका बेस बनाना कैसे है, आपको रात को तीन या चार चम्मच में गोंद के दो या तीन पीसेस लेके भिगो करके रख देना है और सुबह उठ के आप उसको देखोगे तो आपको ये एक जेली टाइप से थोड़ा सा थिक वाटर मिलेगा। उस वाटर को ही आपने अपने face pack के लिए यूज़ करना है और आपने उसके बाद उसमें आधा चम्मच बेसन मिलाना है, ग्राम फ्लोर जिसे कहते हैं। इसमें स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। देखिए, वैसे भी हमें face pack बनाने के लिए एक थिक कंसिस्टेंसी चाहिए, तो हम ऐसा ही चीज़ लेंगे जिसकी स्किन के साथ रिलेटेड बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हों। तो बेसन को लेके ब्यूटी से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो मैं आपको पहले भी अपनी वीडियोस में बता चुकी हूँ। अगर नहीं आपने मेरे वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पे जाके आप उन वीडियोस को भी देख सकते हो। तो आपने आधा चम्मच बेसन जो है उस गोंद वाले पानी में आपने मिक्स कर देना है। उसके बाद आपको अपने एक स्पून का क्वार्टर पार्ट कॉफ़ी का लेना है जिसको आपने मिक्स करना है अपने उस face pack के अंदर। अच्छे से मिक्स कर देना है इस कॉफ़ी पैक कॉफ़ी को। कॉफ़ी जो पाउडर है ये स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। स्किन के अंदर की जो रिपेयरिंग सिस्टम है वो कॉफ़ी बिल्कुल ही ठीक कर देती है, स्किन को ब्राइट करने का काम करती है और स्किन को टाइट करने का काम भी करती है। तो आपने इस गोंद कतीरा का जो face pack आप बना रहे हो उसमें कॉफ़ी का कॉम्बिनेशन गोंद कतीरा से बहुत ही अच्छा है। दोनों ही आपस में कंबाइंड होके आपकी स्किन को एक बहुत ही बेटर रिजल्ट जो है वो देंगे। उसके बाद लास्ट में आपने आधा चम्मच शहद का भी मिक्स करना है अपने इस face pack में। शहद जो है आपको मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि स्किन को बहुत ज़्यादा ब्राइट करता है। अगर आपके पास face pack में कुछ भी लगाने के लिए ना हो, अगर आपने सिंपल शहद ही लगा लिया हो तो आपकी स्किन ऑलवेज ही ग्लो करेगी, प्लस आपकी स्किन पे हमेशा फ्रेशनेस रहेगी। ये बात मैं आपको बता चुकी हूँ। तो आपने अपने इस face, face pack में शहद का मिक्स करना है। शहद हम क्यों मिक्स कर रहे हैं? एक्चुअली गोंद कतीरा जो होता है, अगर आप उसकी रेगुलर एप्लीकेशन करते हो, क्योंकि वो स्किन टाइट करेगा, तो डेफिनेटली मैं आपको बताऊंगी कि आपको कितने टाइमली उसका एप्लीकेशन करना है और कितनी बार आप कर सकते हो एक महीने में। तो अगर आप इस एप्लीकेशन को रेगुलर करते हो तो कुछ हद तक थोड़ी बहुत स्किन में ड्राइनेस आ जाती है। तो उस ड्राइनेस, वो ड्राइनेस ना आए, हर तरह की प्रॉपर्टी आपकी स्किन को मिले, तो उसके लिए आपको शहद जरूर मिक्स करना है। तो जो ये face pack है ये स्किन को बिल्कुल हील कर देगा। इसको अच्छे से मिक्स करके आपने इस face pack को अपवर्ड लिफ्ट करते हुए अपनी स्किन को इस पैक को लगाना है और आउटवर्ड की तरफ लगाना है। आउटवर्ड की तरफ आपने बाहर की तरफ अपने हाथ को प्रेस करते हुए जाना है। तो इस face pack को लगाओगे आप 10 या 15 मिनट के लिए आप इस face pack को अपने फेस पे रखोगे और उसके बाद आपने अपना फेस वॉश कर देना है। लेकिन आपने इस face pack की एप्लीकेशन के बाद टाइम पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको बोलना बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये जो face pack है गोंद कतीरा से बना हुआ है, जिससे स्किन उस एप्लीकेशन के टाइम बीइंग में ही आपको tightness सा महसूस कराएगी। तो अगर आप बोलते हो तो वहाँ से स्किन सेग, सैग हो सकती है, तो आपको बिल्कुल नहीं बोलना। आपको इस face pack को 15 मिनट बाद अपने फेस से उतार देना है, नॉर्मल वाटर से फेस वॉश कर लेना है। और आपको ये face pack कितनी बार लगाना है, आप अब आपके मन में ये बात भी आ रही होगी, तो आपको इस face pack को हफ्ते में एक बार यूज़ करना है। कई बार हम सोचते हैं कि इसका रेगुलर यूज़ करें तो बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। ये face pack आप हफ्ते में एक बार ही लगा सकते हो और एक महीने में इसका जो है एप्लीकेशन 4 बार आप करोगे, 4 बार में आपको उसका बहुत ही बेनिफिशियल रिजल्ट मिल जाएगा। लेकिन मैं आपको बता रही हूँ कि फर्स्ट टाइम की एप्लीकेशन में ही आपको उसका रिजल्ट अच्छे से आएगा। लेकिन स्किन आपकी पहले से ही सैग कर रही है, आप उसको टाइट करने के लिए इसे यूज़ कर रहे हो, तो आपको नॉर्मेलिटी में अपने आप में चेंज नज़र आ जाएगा फर्स्ट एप्लीकेशन के टाइम पे। बट 4 एप्लीकेशन के बाद आप कहोगे कि वाकई ही इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आया है। तो मैं हमेशा आपको ये कहती हूँ कि हर एक रेमेडीज़ में अलग-अलग प्रोडक्ट्स होते हैं तो उनकी अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो मैं ये नहीं कह रही कि रेगुलर आप फिर यही यूज़ करना, लेकिन और भी बहुत सारी रेमेडीज़ होती हैं। फेस के ऊपर एप्लीकेशन होता है, वो अलग-अलग तरह से skin को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं, तो आपको अलग-अलग रेमेडीज़ भी यूज़ करनी चाहिए अलग-अलग प्रोडक्ट से बनी हुई, लेकिन जिसका जो बेनिफिट है उसको उसी तरह से अप्लाई करके अपने फेस पे यूज़ करना चाहिए। तो ये फेस, face pack बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देगा, ये मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि इसका रिजल्ट मैं देख चुकी हूँ। आप, अ, इस face pack को यूज़ करने के बाद मुझे ज़रूर बताइएगा आपके साथ इसका मतलब आपको कितना बेनिफिट मिला। मेरा भी उससे मोटिवेशन बढ़ता है। अदर्स भी लोग जो कमेंट पढ़ते हैं, आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मुझे बताइएगा, तो उनका भी मोटिवेशन बढ़ेगा, उन्हें भी लगेगा कि वाकई इस एप्लीकेशन से बेनिफिट मिलता है, वो लोग भी बेनिफिट जो है वो गेन कर पाएंगे। और फिर अगेन मैं आपको रिमाइंड करा रही हूँ, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको आगे वाली जो वीडियोस हैं, जो मैं और अच्छी रेमेडीज़ आपको बताऊंगी, उनके बारे में पता चल सके। और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर प्रेस कर लेना और ये वीडियो शेयर भी ज़रूर करना उन लोगों को जिनका, जिनको इनकी ज़रूरत है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.